नमस्कार, रागगिरी के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है इस चैनल के जरीए हम अकसर आपकी मुलाकाद देश के मूर्धने कलाकारों से कराते हैं और आज जिस कलाकार से हम आपकी मुलाकाद कराने जा रहे हैं उसके बारे में मैं सिर्फ एक लाइन कहना चाहूँगा इस देश में बासूरी की जब भी बात होगी तो तीन कालखंडों में उसे बाटा जाएगा पहला कालखंड परामादर्णिये पंडित पन्नालाल घोश जी के नाम होगा दूसरा निसंदेह पंडित हर प्रसाच रसिया का नाम होगा और आज यानि मौजूदा काल में अगर बात की जाएगी बासूरी की तो सबसे पहले नाम आएगा पंडित रोनु मजूंदार का मैं बेहत बुनी, बेहत सहच रोनुदा का स्वागत करता हूँ तहे दिल से रोनुदा बहुत बहुत धन्यवाद आपने रागगिरी के लिए समय निकाला दादा इतना पढ़ा है मैंने आपके बारे में और इतना सुना है आपको कि मुझे अगर विस्तार से बात करना हो तो शायद कई घंटे लगेंगे लेकिन सिलसिले वार तहीके से अगर शुरू करूँ तो सबसे पहले तो आपके बच्पन में ही चलता हूँ और जहां तक मुझे पता है कि चुकि पिता जी बांसुरी वारत बनना चाहते थे लेकिन शायद उस वक्त की जरूरतें ऐसी थी कि वो अपने सपने को पूरा नहीं कर पाए तो वो सपना फिर उन्होंने आपकी आँखों के जरीए देखना शुरू किया और उन्होंने ही आपको बांसुरी पकड़ाई वो सफर जरा सा याद करके बताएं दरसल मेरे पिता जी डॉक्टर भानू मजुमदार जी कोई व्यवसाइक बांसुरी वादक नहीं थे वो तो बहुत बड़े इंडिया के एकदम जो टॉप्मोस्ट ऑइल पेंटर रहे और बहुत बड़े होमिपाथिक डॉक्टर और वो जमिदार फैमिली से थे तो पांसुरी के जनमदाता कहे जाते हैं जीनों ने पांसुरी को शास्त्री संगीत में इंट्रीवस किया उसको रागों को बजानी का जो एक सिलसिला शुरू हुआ वो पन्ना लालगोर जी के वहें से तो उनसे मेरे पिता जी ने तालीम ली तो पन्ना बाबु यह कहने लगे कि तुने बानु इतना देरी से शुरू किया है तो अब तु इसको फुल टाइम तो ले नहीं सकता तो तो अपने बच्चे को जरूर सिखाना तो उसके बाद पना बाबु गुजर गए बहुत कम उमर में 1960 में और 63 में जब मेरा जंग हुआ तो प्रिता जी उसी पना बाबु कि बात को याद रखते हुए मुझे बांसुरी सिखाया उसके बाद पिर सफर आगे बढ़ा और आपकी मा तो आपको पनालाल गोश जी जैसा बांसुरी वादक बनाना ही चाहती थी तो मतलब ना सर्फ पिता के सपने थे बलकि मा का भी सपना था कि बच्चे में संगीत के स संस्कार हो और वो संस्कार आज तक आपके अंदर हैं हाँ अपने सब्सकार शिविंद्र जी मा मा जी की बात करने से पहले अब पिता जी का तो स्वर्गवास हो गया 2009 में अब मा के अंदर ही मैं माता-पिता दोनों के दर्शन कर लेता हूं मा पे एक लाइम मनी लिखी थी वो पहले कहके फिर मैं आगे बरता हूं मा भला मा क्यों होती है क्योंकि वो मा होती है मा जैसी कोई क्यों नहीं होती अरे क्योंकि वो मा नहीं होती तो जीवन में सबसे पहला जो ज्यान मिलता है वो मा से मिलता है तो पहली गुरु मात्र वो जननी जो होती है यहां मेरे मा माता जी भी बहुत अच्छा आती है और उन्हों ने पना बभू का जो बासुरी उस दिर कुण दिनों रेडियो होता था तो सब अच्छा ही होता है मगर बात यह है कि आप किसको चुनेंगे और कौन सा आपके लिए स्रेस्ट लगता है तो पनवभू की तरह ही मैंने भी साथ स्वरों का बासुरी शुरुकिया और मा का सपना पुरा करने का प्रयास किया और आज भी कर रहा हूँ चलिए लाजा तो बच्छपन की बात हो गई और अब हम थोड़ा और आगे बढ़ें इससे पहले मैं बहुत विनमरता के साथ आपसे गुजारिश करूँगा कि कोई एक भजन जो आपकी बासुरी से हक के जरीय हमें सुनने को मिले और उससे इस इंटर्व्यू की जो शुरु लिए उत्ती थी नहीं मगर आपने असी बाती कहीं कि जान की नात सहाय करें बयानी का मन कर रहा है के लीख टरूआ अ है झाल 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 यूटोब आपका जो संगीत है मतलब उसको मैं अगर मुझसे कोई कहे तो मैं उसे घराने में बांदा पसंद नहीं करूंगा क्योंकि आपने जिस तरह के प्रयोग भी किया आगे जाकर उस पर भी हम बात करेंगे आगे लेकिन शुरुआत जो है वो मैहर घराने से हुई जिसकी शुरुआत बाबा ने की थी और कह सकते हैं कि शायद भारतिय संगीत को जितना बहु आयामी कलाकार उनके उप में मिला उतना कहीं नहीं है भारतिय संगीत में तो कैसा था वो सफर कैसे सीखने की जो विधिवत तालीम की शुरुआत होती है कलाकार की वो कैसे हुई और क्या यानाता है उसको लेकर जी वैसे तो मैंने कॉमर्शियम को साहीं जराना जो पंडिल लशन पसाच जैपूर वाले जी जिन से मैंने गाने की तालिम ली और उस घराने का भी बहुत सारी बंदिशे मुझे यान है माईहर घराना आपने सत्य कहा ताकी खास करके तंत्र वाद्य जो या जो इंस्ट्रूमेंटर मेजिक जिसमें सुष्रिवाद्य भी है वाईलिन भी है पंडित्वीजी जोग साहब पन्ना वावू और निकिल वैनर जी साहब और पंडिद्र विशंकर जी आलिया वावा सब्सक्राइब तो है यह सब आप देखेंगे तो 90 जो वाद्य के वाद्य संगीत के सब्सक्राइब सब्सक्राइब बहुत बड़े बड़े लोग भावा ने दिया और तो इस गराने से पंडित विजयर आगवर रोजी जो बात में बांसुरी पिताजी के बाद जो तो वह कनेक्शन मेरा बनता चला गया और मैंने अत्यस्वागतम शुब्सवागतम जो एशीयर का वेलकम सॉंग था जिसकी रिकॉर्डिंग एटीवन में होई थी बाद में 82 एशीयर जो हुआ तो उससे मैं फंडित रविशंकर जी से मिला जो भारत रत नहीं बलके विश् की और भागिवान मानता हूं कि महियर घराने से जुड़ा मैं इतने कम उमर से और कुछ ने कुछ परसाथ मुझे भी मिला थोड़ा सा हमें अपने स्कूली दिनों के बारे में भी बताएं रुमुदा की पढ़ाई बढ़ाई में मन लगता था या सिर्फ जो कोशिश होती थी कि हमेशा हमेशा जो है वो साथ में बासुरी हो और हमेशा कान में जो है वो गणित या अंग्रेजी या विज्यान के फ पसंदीदा सब्जेक्ट थे विशाय थे जो मैं जोई भी करता था जैसे इतिहास और हिंदी जो लिटरेशर है उस पर मेरा मन लगता था और इंग्लिश में भी तो ये कुछ और गणित में एकदम डबा गोल था गणित में आज भी मन नहीं लगता और संकीत का गणित अच आज में आठ कैसे लाएं तो जो जातियां होती है हमारे जिप संगित में वो शायद गणित वाले भी उसका गणित लगा नहीं सकते मुझे असा वक्ता है कि जैसे कि आप अगर देखेंगे कुछ जातियां ऐसी बनती है जिसको वैसे गणित से लगाए तो नहीं आएगा रस्ते से ये लाएकारी हो सकती है अचा मैंने सुनाए कि आपके पिता जी ने एक बड़ी सक्त ताकीद दी थी और ताकीद ये थी कि जितनी बांसुरी तोड़ोगे उतने घंटे रियास करना पड़ेगा तो ये जो आजकल के युवा अकलाकार हैं जो सीख रहे हैं उनके शायद ये सिक्षा या उनके लिए ये किस सा बहुत उपयोगी होगा प्लीज बदाईए जगा तो जैसे बक्चेयां कोकुछ खिलोनों की जुरुत होती है तो वहाथ अब याज़नम हो आपको मालूमी है कि तो में बांसुरीगे खुली और थि घर में तो में कि थर बहुत सारे ब्स्ट कोई तो रहां थी ती नहीं किया ना को सजा ये नैन नहीं किए और मैं चाहए पांचे साल का था और उन्होंने कहा कि जितना सीधी सी बात है जितनी बाशुरिया तोड़ी है तो उतने गंटे रियाज करके तुम करो रोत qualcसी नेशसर मीफिकार किया पर इक इमानदारी से उतने और खंटे रियाज करने लगा चार घंता यह संब मेरा रियाज होता था और रियाज में ऐपार ऐसी involved calling तो अगर रियाज ना करें आदमी बीन तो लगता है कि जैसे कुछ रह गया और रोज खाना खा रहे हैं तो रोज रियाज क्यों नहीं कर सकते हैं तो मैं संगीत के चात्रों से यह कहना चाहता हूं कि साधना आप तो बाद में होगा पहले माजना तो हो जब माज लेंगे फिर उपर उसके बाद साधना का लेवल आएगा संगीत के बारे में जागरुकता पहलाने का एक मंच है जो एक रेजिस्टर्ड ट्रस्ट है और 2014 से हम छोटे बच्चों के लिए खासतोर पर ये मुहीम चला रहे हैं जिसका टाइटिल है सुनेंगे तभी तो सीखेंगे